Hello dosto, मैं किशन शर्मा स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल notebook में। तो दोस्तों, आज की क्लास में हम मैथ के टॉपिक AGE RELATED PROBLEM से क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, ठीक है। और मैं आप लोगों को शॉर्ट ट्रिक के थ्रू आप लोगों को क्वेश्चन ईजिली सॉल्व करवाऊंगा। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो को बिना स्किप किए ध्यान से देखिए ताकि आप लोगों से कोई भी जो ट्रिक है वो मिस ना हो जाए, ठीक है। तो दोस्तों, अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जो भी क्लासेस की वीडियोस अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और कम से कम एक स्टडी रिलेटेड ग्रुप में ज़रूर शेयर करें और आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, इसकी लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्लास में। तो दोस्तों, टॉपिक का नाम है AGE RELATED PROBLEM, ठीक है। AGE RELATED PROBLEM मतलब कि आयु संबंधी, किसी का आयु से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स रहता है, क्वेश्चन रहता है कि अगर ए का एज आज 20 साल है तो इसका पाँच साल पहले बी की आयु से कितना, तो इस टाइप का जो दोस्तों क्वेश्चन आता है वो आता है आप लोग का AGE RELATED PROBLEMS में, ठीक है। तो इससे भी आप लोग के एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन बनते हैं, तो इसको आप लोग ध्यान से देखिए। और मैं आप लोगों को शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा, तो आप लोग ध्यान से देखिएगा वीडियो को और कॉपी पेन लेके उस ट्रिक को भी लिख लीजिएगा, ठीक है। तो मैं दोस्तों आप लोग को पहले स्टार्टिंग में कुछ ईजी क्वेश्चन करवाऊंगा, उसके बाद धीरे धीरे जो लेवल है उसको अप करते जाऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों, इसमें हम लोग कैसे इसको सॉल्व करेंगे, देखिए हम लोग जो AGE RELATED PROBLEM को हम लोग रेशियो मेथड से सॉल्व करेंगे, ठीक है। आप लोग जो पुराना ट्रेडिशनल मेथड से अगर फाइव एक्स थ्री एक्स इस तरह से अगर हम लोग सॉल्व करते हैं तो काफ़ी टाइम लग जाता है और बहुत सारे क्वेश्चन में हम लोग फंस जाते हैं, आगे नहीं बन पाता है, ठीक है। तो हम लोग दोस्तों इसको रेशियो से ट्रिक के थ्रू इसको सॉल्व करेंगे, तो आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा। और एक चीज़ मैं आप लोग को पहले बता दे रहा हूँ वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कि जब भी हम लोग किसी के एज से बड़े एज, जैसे कि मान लेते कि राम का एज टेन ईयर्स है, तो अगर हम लोग बोलेंगे कि दस साल बाद, ठीक है, दस साल बाद अगर श्याम का एज है तो वो क्या हो जाएगा बीस। तो हम लोग इसको कैसे डिनोट करेंगे, ऊपर की थ्रू, ठीक है। अगर हम लोग को अगर ऊपर की एज होगा, बड़ा एज होगा, एल्डर होगा, तो हम लोग उसको ऊपर की तरफ दिखाएंगे जो पॉइंट करके, और अगर नीच, नीचे की अगर नहीं अगर छोटा रहेगा तो हम लोग उसको नीचे के थ्रू दिखाएंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो दोस्तों, इसमें बोल रहा है कि दो विद्यार्थियों की आयु का अनुपात थ्री इस टू टू है, ठीक है। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, जैसे जैसे पढ़ते जाएंगे वैसे वैसे सॉल्व करते जाएंगे। तो पहले हम लोग को क्या बोल रहा है कि आयु का अनुपात कितना है, थ्री इस टू टू है, ठीक है, तो लिख दिए। अब बोल रहा है कि उनमें से एक दूसरे से पाँच वर्ष बड़ा है। तो अब ध्यान दीजिए दोस्तों, बोल रहा है कि एक जो है इसमें से या तो ये या तो ये, वो पाँच वर्ष बड़ा है। तो देखिए दोस्तों, रेशियो का मतलब क्या होता है इन दोनों में, मतलब कि रेशियो से हम लोग कैसे समझते हैं कि ये जब तीन ये है रेशियो थ्री ये वाला है और टू ये वाला है, यानी कि ऑब्वियसली बात है कि ये बड़ा होगा, क्योंकि जिसका रेशियो ज़्यादा रहेगा वही बड़ा होगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, आप लोग का कितना का गैप हो रहा है इन दोनों के बीच में, रेशियो के बीच में का गैप कैसे होगा, इन दोनों के बीच का गैप कितना हो रहा है, एक हो रहा है, ठीक है।
एक हो रहा है इन दोनों रेशियो के बीच का। इसी तरह से दोस्तों हम लोग को क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। पहले हम लोग रेशियो लिख देंगे, उसके बाद उन रेशियो के बीच का गैप को देखेंगे, उसके बाद हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो यहाँ रेशियो का गैप कितना आ रहा है, वन आ रहा है, लेकिन आप लोग का क्या बोल रहा है, उनमें से एक दूसरे से पाँच वर्ष बड़ा है, यानी कि जो थ्री बड़ा है तो इससे कितना बड़ा है, पाँच साल बड़ा है। लेकिन हम लोग को रेशियो में कितना दिया हुआ है, एक दिया हुआ है। देखिए दोस्तों यहाँ पे हम लोग का रेशियो कितना दिया हुआ था, थ्री इस टू टू। बोल रहा है कि जो एक है उससे दूसरे से पाँच साल के बड़ा है, तो रेशियो में कितना का डिफरेंस है दोनों का, एक का, और ईयर में कितना का डिफरेंस है, पाँच का, यानी कि हम लोग का एक रेशियो बराबर हो जाएगा पाँच, इस तरह से, ठीक है। तो हम लोग का एक रेशियो बराबर अगर पाँच हो गया तो थ्री रेशियो बराबर कितना हो जाएगा, पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फिफ्टीन, और इसका कितना हो जाएगा, पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टेन, ठीक है। क्योंकि दोस्तों हम लोग का एक रेशियो बराबर अगर पाँच दिया है तो थ्री रेशियो बराबर तो फिफ्टीन हो जाएगा। यूनिटरी मेथड के थ्रू भी हम लोग इसको कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ टू रेशियो बराबर कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। तो हम लोग क्वेश्चन में क्या बोल रहा था, छोटे विद्यार्थी की आयु कितनी है, तो छोटे विद्यार्थी की आयु कितनी है, टेन है, जो बड़े उसकी फिफ्टीन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टेन ईयर्स, ठीक है। यहाँ पे आप लोग का बस रेशियो निकाल देना जो दिया हुआ था, उनका गैप जो दिया हुआ है वन, और उनका जो ईयर में दिया हुआ है एज में जो डिफरेंस, उसको लिख के रिलेट करके इसको आंसर। तो इस तरह से दोस्तों हम लोग इजीली सॉल्व कर देंगे, ठीक है। आप लोग अगर three x by two x करके अगर सॉल्व करेंगे तो इसमें हम लोग बना लेते हैं, लेकिन कभी-कभी दोस्तों क्वेश्चन में हम लोग फंस जाते हैं, इसीलिए मैं आप लोग को इस ट्रिक के थ्रू समझा रहा हूँ, ठीक है। अगर थोड़े बड़े कुछ हार्ड लेवल के क्वेश्चन आ जाते हैं तो वो इस, इस ट्रिक, इस मेथड के थ्रू सॉल्व नहीं हो पाते, इसीलिए मैं आज आप लोगों को ट्रिक के थ्रू समझा रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों इसमें बोल रहा है कि वर्तमान में ए और बी की आयु का अनुपात फाइव इस टू सेवन है, ठीक है। तो हम लोग लिख देंगे यहाँ पे पहले फाइव इस टू सेवन है, दोनों का रेशियो दे दिया जो दिया था क्वेश्चन में। उसके बाद बोल रहा है आठ वर्ष बाद यह सेवन इस टू नाइन हो जाएगी, यानी कि यहाँ से हम लोग अगर एट ईयर को ऐड कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, सेवन इस टू नाइन हो जाएगा। इसमें भी आठ साल बढ़ा रहे हैं, क्योंकि अगर आठ साल इसमें बढ़ा रहे हैं तो आठ साल इसमें भी बढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो बोल रहा है एक और बी की वर्तमान आयु क्या है। अब देखिए दोस्तों हम लोग को यहाँ पे कैसे रिलेट करेंगे, देखिए इन दोनों के बीच में जो रेशियो है five is to seven, sorry जो फाइव और यहाँ पे सेवन है, इन दोनों के बीच में रेशियो में कितना का गैप आ रहा है, टू का गैप आ रहा है, और इसमें भी जो रेशियो का गैप आ रहा है कितना आ रहा है, टू का गैप आ रहा है, ठीक है। यानी कि इधर भी हम लोग का टू का गैप आ रहा है और इधर भी टू का गैप आ रहा है, और हम लोग का जो ईयर है उसमें कितना का गैप आ रहा है, एट ईयर का आ रहा है, इधर भी एट ईयर का आ रहा है। तो हम लोग का क्या हो जाएगा दोस्तों, ये जो इन दोनों के बीच का डिफरेंस है वही आप लोग का एज का भी डिफरेंस है, यानी कि टू रेशियो बराबर एट ईयर, ठीक है। बस आप लोगों को दोस्तों थोड़ा सा माइंड यहाँ पे बस इतना लगाना है कि जैसे आप लोग को रिलेशन दिया हुआ है वैसे आप लोग को एज से उसको रिलेट कर देना है, रेशियो में जैसा रिलेशन दिया हुआ है उसको एज से रिलेट कर देना है।
क्वेश्चन में बोल रहा था कि ए और बी की, ए और बी की जो आपकी एज है फाइव इस टू सेवन है, ठीक है। बोल रहा है कि एट ईयर बाद, यानी कि हम लोग यहाँ से एट ईयर इसको ऐड कर रहे हैं, यहाँ सोच लीजिए यहाँ एट ईयर इसको ऐड कर रहे हैं, तो ये कितना हो जा रहा है, सेवन इस टू नाइन हो जा रहा है। लेकिन हम लोग का रेशियो में चेंजेस कितना आया, टू का चेंजेस आया, पहले फाइव था अब सेवन हो गया, यहाँ भी पहले सेवन था यहाँ भी फाइव आ गया, तो यानी कि हम लोग का चेंजेस कितना का आया, टू का आया। लेकिन ईयर में हम लोग का चेंजेस कितना का आया, एट का आया, तो यानी कि हम लोग का टू रेशियो बराबर एट हो जाएगा, तो वन रेशियो बराबर फोर हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। तो बोल रहा है कि ए और बी की वर्तमान आयु कितनी है, तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग का ए देखिए हम लोग का ए और बी की वर्तमान आयु फाइव टू सेवन दिया हुआ था, यानी कि हम लोग इसको वन रेशियो बराबर अगर फोर है तो फाइव रेशियो बराबर कितना हो जाएगा, फोर इंटू फाइव यानी कि ट्वेंटी, और उसी तरह सेवन कितना हो जाएगा, सेवन रेशियो बराबर ट्वेंटी एट। तो हम लोग का आंसर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी और ट्वेंटी एट, ठीक है। बस आप लोगों को दोस्तों रेशियो को ईयर से रिलेट कर देंगे तो हम लोग का तुरंत पंद्रह से बीस सेकंड के अंदर ये सब क्वेश्चन तुरंत दोस्तों सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। बस आप लोग जो रेशियो दिया है उसको एज से रिलेट कर दीजिए जितना आएगा। तो यहाँ हम लोग को क्या बोला था, वर्तमान आयु, तो वर्तमान आयु कितना है, फाइव इस टू सेवन है, तो बस हम लोग फाइव को सॉरी फोर को फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे फाइव रेशियो लाने के लिए, क्योंकि एक रेशियो बराबर फोर है तो फाइव रेशियो बराबर यूनिटरी मेथड से बीस आ जाएगा, इसमें अट्ठाईस आ जाएगा, ठीक है। और यही बोलता है सेवन इस टू नाइन है, मतलब कि अगर आठ साल बाद तो हम लोग क्या करते, सेवन कर देते यहाँ तो सात चौके अट्ठाईस हो जाता, और यहाँ कितना हो जाता, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स हो जाता, तो ये चीज़ हो जाता। लेकिन हम लोग को वर्तमान पूछ रहा था तो twenty to twenty eight years, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, तो दोस्तों इसमें बोल रहा है वर्तमान में ए और बी की आयु अनुपात एट इस टू फाइव है, ठीक है, और बारह वर्ष पूर्व यहाँ पाँच फाइव इस टू टू हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, पहले ए इस टू बी कर दिए, तो कितना बोल रहा था, एट इस टू फाइव कर दिए, ठीक है, एट इस टू फाइव बोल रहा था क्वेश्चन में। अब बोल रहा है दोस्तों कि बारह वर्ष पूर्व, तो मैंने आप लोग को पूर्व पहले के लिए क्या बोला था, इसको हम लोग ऊपर ले जाएंगे ऐसे, तो यहाँ क्या हो जाएगा फाइव इस टू टू, और कितना वर्ष पहले, बारह वर्ष, तो इधर भी कर देंगे बारह वर्ष, बारह वर्ष कर देंगे, ठीक है। तो देखिए दोस्तों अभी इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, हम लोग का देखिए रेशियो में कितना का गैप आया है, इधर आया है तीन का और इधर भी आया है तीन का, ठीक है। यानी कि हम लोग का जो पहले रेशियो कितना था, वर्तमान में एट इस टू फाइव था, और हम लोग का बारह साल पहले कितना था, फाइव इस टू टू, तो रेशियो में कितना का गैप हुआ, तीन का, दोनों साइड तीन का गैप हुआ, और ईयर में कितना का गैप हुआ, ट्वेल्व का, यानी कि हम लोग का थ्री रेशियो बराबर ट्वेल्व ईयर्स, तो वन रेशियो बराबर कितना आ जाएगा, फोर ईयर्स। तो आप क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, ए और बी की वर्तमान आयु ज्ञात करना है, तो वर्तमान में हम लोग का कितना था, एट इस टू फाइव था, एट इस टू फाइव था वर्तमान में, ये हम लोग का प्रेजेंट एज है, वर्तमान आयु है, ठीक है। तो हम लोग का एक रेशियो बराबर अगर फोर है तो एट रेशियो बराबर कितना हो जाएगा, आठ चौके बत्तीस, ये आ जाएगा थर्टी टू, और ये अगर एक रेशियो बराबर फोर है तो फाइव रेशियो बराबर ट्वेंटी, तो हम लोग का आंसर कितना हो जाएगा दोस्तों, थर्टी टू years and twenty years, ठीक है। तो ये हम लोग का आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बस आप लोगों को दोस्तों रेशियो दिया हुआ है। अब दोस्तों आप लोगों को कुछ क्वेश्चन में ऐसा भी होता है कि जब यहाँ पे आप लोग का जो रेशियो है वो रेशियो का जो नंबर है, डिफरेंस है, वो सेम नहीं आता, ठीक है। तो उसमें हम लोग उसको कैसे सॉल्व करेंगे? ऐसा भी तो हो सकता है कि ये सेम नहीं आए, हो सकता है कि ऐसा सेम नहीं आए, तो उसको, उसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, चलिए दोस्तों देखते हैं अब, है ना। तो देखिए दोस्तों इसमें बोल रहा है कि वर्तमान में ए और बी की आयु का अनुपात फाइव इस टू सेवन है, ठीक है। तो हम लोग लिख देंगे यहाँ पे ए और यहाँ पे बी। तो बोल रहा है कि फाइव इस टू सेवन है, तो यहाँ लिख दिए फाइव और यहाँ लिख दिए सेवन, ठीक है। रेशियो है तो रेशियो लिख दिए यहाँ पे। तो अब बोल रहा है दोस्तों दो वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात एट इस टू इलेवन हो जाएगा, यानी कि दो साल के बाद, टू ईयर्स बाद, इधर भी टू ईयर्स बाद कितना हो जाएगा, एट इस टू इलेवन हो जाएगा। तो दोस्तों अब इसमें आप लोग देखिए कि यहाँ पे कितना का गैप हो रहा है, यहाँ पे थ्री का गैप हो रहा है और यहाँ पे कितना का हो रहा है, फोर का गैप हो रहा है। तो हम मैंने आप लोग को बोला दोस्तों पिछला क्वेश्चन में कि अगर हम लोग का ये सेम नहीं है, ठीक है, इसमें देखिए दोस्तों आप लोग का सेम नहीं है, दोनों का डिफरेंस जो है सेम नहीं है। सेम रहता तो क्या करते हैं, इसको ईयर से रिलेट कर देते, लेकिन इसमें सेम नहीं तो इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, ध्यान दीजिएगा इसमें, ठीक है। इसमें हम लोग क्या करेंगे कि ये वाला जो रेशियो दिया हुआ है फाइव इस टू सेवन और एट इस टू इलेवन, इसमें हम लोग अब काम करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, जो जब सेम नहीं दिया हुआ है, इन दोनों का गैप कितना है दोस्तों, टू है, ठीक है, और इन दोनों का गैप कितना है, थ्री है। तो हम लोग को बस एक ही काम करना है, जब अगर सेम नहीं दिया रहा है तो ये वाला जो थ्री है, इन दोनों का गैप जो है उसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, और ये वाला जो गैप है टू, उसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे। क्यों मल्टीप्लाई करें, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे हम लोग का जो गैप है वो सेम नहीं है, ठीक है। अभी हम लोग क्या करेंगे, जब मल्टीप्लाई कर देंगे ना तो ये वाला जो गैप है, ये, ये वाला और ये वाला, इन, इन चारों के बीच का जो गैप है, ये वाला जो गैप आ रहा था दोनों के बीच का, वो सेम हो जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों कैसे, यहाँ भी हम लोग इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो गया फिफ्टीन, और ये कितना हो गया ट्वेंटी वन, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा सिक्सटीन, और ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी टू, हो गया ना मल्टीप्लाई किए तो। तो देखिए दोस्तों अब क्या हो रहा है, यहाँ पे हम लोग का गैप पहले कितना आ रहा था, चेंज आ रहा था, इन दोनों के बीच के थ्री आ रहा था और इन दोनों के बीच में फोर आ रहा था। अब देखिए दोस्तों मल्टीप्लाई करने के बाद क्या हुआ, इन दोनों के बीच का भी हम लोग का वन गैप आ रहा है और इन दोनों के बीच का भी वन गैप आ रहा है। तो बस दोस्तों इसी को हम लोग को गैप को सिमिलर इक्वल करने के लिए हम लोग यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई किए दोनों साइड और इधर थ्री से मल्टीप्लाई किए। तो बस दोस्तों यही चीज़ आप लोग को एक चीज़ ध्यान रखना है कि अगर यहाँ पे अगर सेम नहीं दिया रहेगा, सेम अगर हम लोग का डिफरेंस नहीं आएगा तो हम लोग को इन दोनों का बीच का जो गैप रहेगा उसको ऊपर वाले से मल्टीप्लाई कर देंगे और ऊपर वाला का जो गैप रहेगा उसको नीचे वाले से मल्टीप्लाई करेंगे। तो अब देखिए दोस्तों इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो हम लोग का क्या है, इन दोनों का बीच का गैप कितना है, वन है, और हम लोग का ईयर में कितना का गैप हो रहा था दोस्तों उस टाइम, जो पिछले टाइम ही जो गैप हो रहा था वो अभी भी वही रहेगा, ठीक है, वो चेंज नहीं होगा। तो एक ईयर बराबर कितना है, सॉरी वन रेशियो बराबर कितना है, टू ईयर है, ठीक है। ये दोनों का बीच का गैप कितना हो गया, अभी वन हो गया। अगर इधर से भी लेंगे दोस्तों तो भी वही सेम आंसर आएगा, ठीक है। वन ईयर का, सॉरी वन रेशियो का गैप कितना हो गया, टू ईयर हो गया। तो दोस्तों क्वेश्चन में बोल रहा है कि find the present age of A and B, ठीक है। ए और बी का जो वर्तमान आयु है वो कितना है। तो देखिए दोस्तों हम लोग का वर्तमान आयु का रेशियो अभी क्या हो गया है, fifteen is to twenty one हो गया, ठीक है। पहले हम लोग का क्या था, फाइव इस टू सेवन था ना, तो उसको हम लोग क्या किए और डिफरेंस को सेम लाने के लिए मल्टीप्लाई किए थे। तो अब क्या हो गया हम लोग का फिफ्टीन और ट्वेंटी वन। तो अब क्या करेंगे, अगर एक रेशियो बराबर टू है तो फिफ्टीन रेशियो बराबर कितना हो जाएगा, थर्टी, और अगर एक रेशियो बराबर टू है तो ट्वेंटी वन रेशियो बराबर कितना हो जाएगा, फोर्टी टू। यानी कि हम लोग का आंसर क्या हो गया, थर्टी और फोर्टी टू, यानी कि ऑप्शन नंबर ए वन, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों हम लोग इसको सॉल्व करेंगे जब आप लोग का सेम नहीं दिया रहेगा डिफरेंस, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए दोस्तों ये भी उसी टाइप का क्वेश्चन है। इसमें बोल रहा है दस वर्ष पूर्व एक पिता की आयु उसके पुत्र की आयु की तिगुनी थी, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, फादर के लिए एफ लिख देंगे यहाँ पे और सन के लिए एस, ठीक है। तो बोल रहा है कि दस वर्ष पूर्व, यानी कि यहाँ से हम लोग दस ऊपर ले जाएंगे। तो ये क्या बोल रहा है कि पिता की आयु उसके पुत्र की आयु की तिगुनी थी, यानी कि जो पिता की है वो थ्री है और जो सन की है वो वन है। इधर भी हम लोग दस कर ले ऊपर ले जाएंगे, क्योंकि दस वर्ष अगर दोस्तों बोलेगा कि पूर्व, तो फादर के पहले भी होगा दस वर्ष और सन के भी पहले होगा दस वर्ष, ठीक है। तो अगर क्योंकि बोलेगा कि दस वर्ष पूर्व, तो यहाँ दोस्तों रेशियो क्या कहा गया, थ्री इस टू वन कहा गया, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा है, वर्तमान में पिता की आयु पुत्र की आयु की दुगुनी है, यानी कि अभी क्या है, जो पिता की आयु है वो टू है और बेटी की आयु कितनी है, वन है। तो अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हम लोग का क्या हो गया, ये वाला हम लोग का प्रेजेंट का है, ठीक है, प्रेजेंट का है, और ये वाला आप लोग का प्रेजेंट का है तो पी आर लिख देंगे, और ये वाला पास्ट का है तो पास्ट लिख देंगे, पहले का है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों अभी क्या हुआ, हम लोग का इन दोनों का बीच का गैप कितना है, इन दोनों का बीच का गैप वन है, और इन दोनों का बीच का गैप क्या है, जीरो है। तो ये तो दोनों अभी सेम नहीं है, तो यही कंडीशन हो गया दोस्तों पिछला वाला क्वेश्चन के जैसा। अब क्या करेंगे, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इन दोनों के बीच का गैप कितना है, टू है, और इन दोनों बीच का गैप कितना है, वन है। तो अब क्या करेंगे हम लोग, ये वाला वन को इससे मल्टीप्लाई करेंगे और ये वाला टू को इनसे मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ क्या कर देंगे, थ्री इस टू वन और वन इस टू वन, ठीक है। ये वाला चीज़ से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, इन दोनों के बीच के गैप से। अब ये वाला टू को यहाँ टू से मल्टीप्लाई और ये वाला वन से यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई, ठीक है। ये वाला जो ऊपर वाला टू था उसको नीचे से मल्टीप्लाई कर देंगे और नीचे वाला को ऊपर से। तो अब क्या आ गया हम लोग का नया रेशियो, यहाँ पे हो गया थ्री वन जा थ्री और वन वन जा वन। तो ये हम लोग का नया रेशियो क्या बन के आ गया है, थ्री इस टू वन, और यहाँ पे क्या बन के आ गया है, फोर इस टू टू, ठीक है, फोर इस टू टू, क्योंकि यहाँ टू से टू मल्टीप्लाई किया, वन से टू मल्टीप्लाई। तो अब क्या हुआ दोस्तों, हम लोग का पहले का रेशियो क्या था, one is to, sorry three is to one था, अब क्या हो गया हम लोग का थ्री इस टू वन हो गया, ठीक है। तो अब देखिए दोस्तों ये वाला टेन जो है ये इधर का है, ठीक है, ये वाला इधर का चीज़ है। तो दोस्तों अब देखिए हम लोग का जो रेशियो है उनके बीच का गैप देखिए सेम हो गया, ठीक है, यहाँ भी वन हो गया और यहाँ भी वन हो गया। तो अब दोस्तों अब हम लोग इसको ईजिली सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि एक रेशियो निकल के आ रहा है, इन दोनों का बीच का गैप कितना है, एक है, एक रेशियो बराबर कितना हो जाएगा हम लोग का दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन में एक रेशियो बराबर कितना था, टेन वर्ष था, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ क्या बोल रहा था, टेन वर्ष पूर्व एक पिता की आयु, तो हम लोग का एक रेशियो बराबर कितना था, टेन था, तो यहाँ एक रेशियो बराबर लिख देंगे टेन। तो अब क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, तो पिता की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो पिता की वर्तमान आयु कितनी है, ये देखिए यहाँ पे फोर है। ये वाला दोस्तों जो ये वाला जो रेशियो था, ये वाला का क्या था, प्रेजेंट का था, यहाँ मैंने आपको लिख दिया था प्रेजेंट और यहाँ पे पास्ट। तो अब प्रेजेंट का क्या हो गया रेशियो हम लोग का फोर, तो फादर का क्या हो गया यहाँ पे फोर्टी ईयर्स, यानी कि ऑप्शन बी, ठीक है। बस दोस्तों यहाँ भी आप लोग को पिछला क्वेश्चन के जैसा ही कॉन्सेप्ट है, बस कि आप लोग को रेशियो अगर इक्वल नहीं दिया हुआ है तो आप लोग को मल्टीप्लाई करके इक्वल कर देना है और जो तरीका यूनिटरी मेथड के थ्रू सॉल्व करते जाना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए दोस्तों इसमें क्या बोल रहा है, एक पिता की उम्र उसके पुत्र रोनित से तीन गुना अधिक है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है, आप लोग बहुत गलती कर देते हैं, तीन गुना रहता है तो क्या कर देते हैं कि थ्री इस टू वन कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे आप लोगों को क्वेश्चन में ध्यान देने वाली बात है, तीन गुना अधिक है मतलब कि अगर पुत्र की आयु वन है तो तीन गुना अधिक कितना, तीन गुना तो तीन हो जाएगा, अधिक मतलब चार, ठीक है। यानी कि जो पुत्र की आयु है वो सन की तो वन हो जाएगा और फादर की कितनी हो जाएगी फोर। तो ये वाला चीज़ का आप लोग क्वेश्चन पढ़िएगा तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो हम लोग का क्या आ गया दोस्तों, पहले हम लोग का सन का कितना आया, एस का आया वन और फादर का कितना आया फोर, तीन गुना अधिक बोली थी, ठीक है, तीन गुना बोलता सिर्फ तो यहाँ तीन हो जाता, तीन गुना अधिक बोलिए तो वन प्लस और थ्री कर देंगे। तो बोल रहा है एट ईयर बाद यानी कि एट आठ साल बाद उसकी उम्र रोनित की ढाई गुनी हो जाएगी, यानी कि हम लोग का क्या है आठ साल बाद ये कितना हो जा रहा है, ढाई गुना हो जा रहा है। तो अब देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या हो रहा है आप लोग का, ढाई गुना को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, देखिए दोस्तों इसको हम लोग ढाई गुना को कैसे, मतलब कि अगर हम लोग फ्रैक्शन में लिखेंगे तो ज़्यादा दिक्कत होगा, इसीलिए मैं आप लोग को आ, पहले देखिए यहाँ पे हम लोग का वन इस टू फोर हो गया और ढाई गुना बोल रहा है तो ढाई गुना को हम लोग क्या लिखते हैं, two is to two by one by two, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं फाइव बाई टू, तो यहाँ लिख देंगे फाइव बाई टू और यहाँ पे वन, क्योंकि बोल रहा था कि ढाई गुना हो जा रही तो ये तो वही रहेगा, ये बस ढाई गुना। तो इसको तो देखिए दोस्तों हम लोग फ्रैक्शन में इसको थोड़ा प्रॉब्लम होगा सॉल्व करने में, तो इसको हम लोग हटा देते हैं कैसे, यहाँ अगर हम लोग टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये फाइव हो जाएगा, यहाँ टू से भी मल्टीप्लाई करना दोनों साइड करते हैं तो यहाँ क्या हो जाएगा हम लोग का न्यू रेशियो कितना निकल के आ जाएगा और फ्रैक्शन को हटाने के लिए, तो ये आ जाएगा हम लोग का फाइव इस टू टू। तो यही बोल रहा था कि आठ साल बाद उसकी उम्र रोनित की आयु की ढाई गुना हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों यहाँ से अगर हम लोग ढाई गुना करेंगे तो टू का ढाई गुना तो फाइव ही आएगा, इससे भी आप लोग समझ आए। तो बोल रहा था क्या आठ साल बाद, तो यहाँ लिख देंगे एट ईयर और यहाँ भी लिख देंगे एट ईयर, ठीक है। तो अब देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन में आप लोग का जो गैप है वो तो सेम आ गया, अब वन का गैप हो गया, यहाँ भी जो गैप है वो वन का आ गया। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को किसी चीज़ से मल्टीप्लाई नहीं करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि आप लोग का देखिए दोस्तों यहाँ पे सेम गैप है, जब भी हम लोग को रिक्वायर्ड नहीं रहेगा और सेम गैप नहीं रहेगा तो हम लोग मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या बोल रहा है दोस्तों कि आगे और आठ साल बाद उसकी उम्र रोनित की उम्र से कितना गुना अधिक होगी, ठीक है। तो अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हम लोग का पहले कितना हो रहा है, यहाँ पे हम लोग का कितना हो रहा है फाइव इस टू टू है, तो वर्तमान इस इस टाइम में एज कितना हो जाएगा दोनों का, एक रेशियो बराबर हम लोग का एट ईयर दिया हुआ है, एक रेशियो बराबर अगर एट ईयर दिया हुआ है, वही दोस्तों हम लोग का जो पिछला ट्रिक था उसी से एक रेशियो बराबर अगर एट ईयर दिया तो फाइव रेशियो कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। यानी कि अभी हम लोग का जो जो भी इसके पिताजी है उसका एज कितना है फोर्टी और बेटा है तो उसका कितना है टू रेशियो है तो सिक्सटीन, ठीक है, यही आप लोग का आ गया। अब इसमें बोल रहा था कि आगे और आठ साल बाद उसकी उम्र रोनित की आयु की उम्र की कितनी गुनी होगी, तो आठ साल मतलब आठ साल इसमें ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा फोर्टी एट, ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर, क्योंकि इसमें आठ साल ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा और ट्वेंटी फोर हो जाएगा, इसमें आठ साल ऐड करेंगे तो फोर्टी एट। तो बोल रहा है कि इन दोनों के बीच का अब रेशियो क्या है, आगे और आठ साल बाद उन दोनों की उम्र की कितना गुना होगा। तो यहाँ देखिए दोस्तों हम लोग इसको काटेंगे तो कितना हो जाएगा टू और ये हो जाएगा वन, यानी कि जो फादर की आयु है वो बेटे की आयु से कितना है दुगनी है, तो हम लोग का आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि टू टाइम्स, ठीक है। बस दोस्तों इसमें आप लोग का गैप सेम था तो इसमें आप लोग को मल्टीप्लाई नहीं करना पड़ा, बस आप लोग को जो रेशियो दिया हुआ था उसको निकाल के एट ईयर बाद बोला या एट ईयर बाद बोला तो एट ईयर को ऐड करके जो रेशियो आया टू इस टू वन, तो यहाँ हम लोग का आंसर हो गया टू टाइम्स, ठीक है। चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों इसमें बोल रहा है कि P और Q की वर्तमान आयु के बीच अनुपात थ्री इस टू फोर है, तेरह साल बाद Q P से पाँच साल बड़ा होगा तो P की वर्तमान। तो देखिए दोस्तों मैं आप लोगों को एक चीज़ बता रहा हूँ, इसका भी आप लोग ध्यान रखिएगा। क्या होता है कि जैसे कि मैं आपसे बोलूँगा कि कोई अगर आदमी है P और कोई आदमी है Q, ठीक है, तो अगर इन इसका एज अगर पाँच साल है और इन दोनों इन दोनों के बीच का जो एज का डिफरेंस है वो टू ईयर है, यानी कि इसका कितना होगा थ्री होगा या तो सेवन भी हो सकता है। अब दो, दोस्तों देखिएगा आप लोग कि अगर हम लोग बोलेंगे कि बीस साल बाद, तो बीस साल बाद भी दोस्तों इन दोनों का जो एज का गैप है ना वो टू ही रहेगा। कैसे, अगर इसका देखिए हम लोग माने थे पाँच, इसका माने थे तीन, तो ये क्या हो जाएगा पच्चीस और ये क्या हो जाएगा तेईस। तो ठीक है, इसका आप लोग ध्यान दीजिए, तो अभी भी दोनों का बीच का गैप कितना है टू ही है। यानी कि अगर कोई दो पर्सन है या तीन पर्सन जितने भी है उन दोनों के बीच का अगर कोई किसी टाइम में प्रेजेंट या पास्ट या फ्यूचर कभी भी गैप जो है जितना है ना वो बाद में भी या फिर पहले भी उतना ही रहेगा, ठीक है। जैसे कि अगर यहाँ पे इन दोनों के बीच का गैप कितना है टू है, मैं बोल देता कि इस दो साल पहले इन दोनों का बीच का गैप कितना होता तो दो साल पहले इसका कितना होता तीन और इसका कितना होता वन। तो देखिए दोस्तों इन दोनों के बीच अभी भी गैप कितना का है टू ही का है। तो ये वाला चीज़ दोस्तों आप लोग ध्यान दीजिएगा कि अगर कितना भी एज का अगर गैप रहेगा तो बाद में भी उसका या पहले भी जो एज का जो गैप है वो सेम ही रहेगा, ठीक है। तो आइए दोस्तों अब इसको हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन इसी टाइप का है, इसीलिए मैंने आप लोग को थोड़ा सा हिंट दे दिया, ठीक है। तो इसमें बोल रहा है पी और क्यू है, ठीक है, दो जन है, बोल रहा है कि अनुपात कितना है, तीन और चार है, ठीक है। बोल रहा है कि तेरह साल बाद, अब आप लोग को तेरह साल बोले या बीस साल बोले या चालीस साल बोले या उससे कम भी बोल सकता है, पाँच साल पहले, तो भी दोस्तों आप लोग का जो गैप है ना वो सेम ही आएगा। तो बोल रहा है कि क्यू पी से पाँच साल बड़ा होगा, यानी कि जो क्यू है वो पी से पाँच साल बड़ा होगा, तो पी क्यू जो है वो पी से पाँच साल कैसे बड़ा होगा, एक रेशियो ज़्यादा है तब ना बड़ा होगा, एक रेशियो पी का क्यू से ज़्यादा है तभी ना, सॉरी जो क्यू का है वो पी से ज़्यादा है तभी ना वो बड़ा होगा, यानी कि हम लोग का एक रेशियो बराबर कितना आ गया, फाइव। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को बोल रहा है कि पी की वर्तमान आयु क्या है, ठीक है। तो दोस्तों हम लोग का जो तेरह साल यहाँ पे दे दिया था ना, बस आप लोगों को कंफ्यूज करने के लिए दे दिया था, ठीक है। हम लोग को वर्तमान आयु ही पूछ रहा है, देखिए हम वर्तमान आयु पूछ रहा है और दिया भी वर्तमान आयु, यानी कि हम लोग का प्रेजेंट एज ही है और प्रेजेंट एज ही पूछ रहा है। तो अगर एक रेशियो बराबर फाइव है तो तीन रेशियो बराबर कितना हो जाएगा, सॉरी एक रेशियो बराबर फाइव है तो तीन रेशियो बराबर फिफ्टीन हो जाएगा, और तीन रेशियो किसका है, पी का है, और क्वेश्चन में किसका बोल रहा था, पी का, तो हम लोग का आंसर कितना हो जाएगा फिफ्टीन, यानी कि ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। आप लोग एक बार इसको फिर से समझिए दोस्तों, और रेशियो कितना का दिया हुआ था, तीन इस टू चार का, वही थ्री इस टू फोर का। बोल रहा है कि तेरह साल बाद, तो तेरह साल हो या बीस साल हो या पच्चीस साल हो, मैंने पहले भी बोला कि आप लोग को बस ये चीज़ कंफ्यूज करने के लिए दिया है, ठीक है। आगे हो सकता है कि काम होगा इसका नेक्स्ट क्वेश्चन में, लेकिन यहाँ पे आप लोग को बस कंफ्यूज करने के लिए दिया है। क्यों? क्योंकि दोस्तों यहाँ भी आप लोग को वर्तमान आयु दिया है और वर्तमान आयु पूछ रहा है, तो एक साल का इन दोनों का बीच का गैप कितना हो रहा था, वन ही आ रहा था, इन दोनों का बीच का गैप कितना आ रहा था, वन आ रहा था। और एज में कितना बोल रहा है कि पाँच साल बढ़ा है, पाँच साल बढ़ा यानी कि एक, एक रेशियो बराबर हो जाएगा पाँच, तो तीन रेशियो बराबर हो जाएगा फिफ्टीन, यानी कि ऑप्शन डी। चलिए ठीक है, तो चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों इसमें बोल रहा है वर्तमान में ए बी और सी की आयु का योग 93 वर्ष है, ठीक है, यानी कि कोई ए है, बी है और सी है, ठीक है, उनका योग कितना, एज का जो असम है वो कितना 93 ईयर्स है। आगे बोल रहा है कि 10 वर्ष पूर्व इनकी आयु का अनुपात four is to three is to two था, ठीक है, यानी कि टेन वर्ष पूर्व करेंगे तो यहाँ क्या कर देंगे फोर थ्री और टू, यानी कि इन दोनों के बीच का रेशियो। अच्छा दोस्तों अब एक चीज़ आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिए, ठीक है, यहाँ पे बोल रहा है कि टेन वर्ष पूर्व, तो हम लोग ऐसा नहीं करेंगे कि 93 में से 10 करके और यहाँ 83 लिख देंगे, क्यों नहीं करेंगे दोस्तों, ध्यान दीजिए यहाँ पे आप लोग को बोल रहा है कि टेन वर्ष पूर्व इनकी आयु, यानी कि इनकी भी आयु, इनकी भी आयु और इनकी भी आयु, यानी कि हम लोग को तीनों में से हम लोग को टेन ईयर्स माइनस करना है, ठीक है। फिर से समझिए, बोल रहा है कि टेन वर्ष पूर्व इनकी आयु का अनुपात, तो टेन वर्ष पूर्व तो दस वर्ष पहले जाएंगे अगर हम लोग, आज से दस वर्ष पहले अगर हम लोग सोचेंगे तो क्या होगा, दस वर्ष इसका भी कम होगा, दस वर्ष इसका भी कम होगा, दस वर्ष इसका, यानी कि हम लोग को तीनों को माइनस करना होगा, ठीक है। तो हम लोग का पहले क्या हो जाएगा, माइनस तीस कर देंगे तीनों के लिए, तो कितना हो जाएगा सिक्सटी थ्री, यानी कि पहले जो पास्ट में और ये आपका प्रेजेंट है, ठीक है। तो पास्ट में आप लोग का जब 63 था तीनों का सम, तो कितना था 4 3 2, इन दोनों तीनों का रेशियो कितना था 4 3 2। उस टाइम इन दोनों का सम कितना था 63। कैसे आया, क्योंकि अभी का दिया हुआ है 93, 10 ईयर्स पहले का पूछ रहा है, तो तीनों में से हम लोग 10 ईयर्स को माइनस करेंगे, क्योंकि अगर 10 ईयर्स पहले अगर हम लोग जाएंगे तो इसका भी तो 10 ईयर्स कम होगा, इसका भी तो 10 ईयर्स कम होगा, इसका भी तो 10 ईयर्स कम होगा, इसीलिए दोस्तों मैंने यहाँ 63 कर दिया। तो अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये तो अब इजली हो गया, 4 3 7 2 9, तो 9 रेशियो बराबर कितना आ गया 63, तो 1 रेशियो बराबर कितना हो जाएगा 7। तो दोस्तों क्वेश्चन में लास्ट में क्या बोल रहा है, वर्तमान में ए बी व सी की वर्तमान आयु क्या है, यानी कि हम लोग को ये वाला आयु पूछ रहा है, ठीक है। तो दोस्तों इसमें क्या होगा, पहले हम लोग क्या करेंगे, 10 ईयर्स हम लोग यहाँ पे माइनस कर रहे थे, ये वाला चीज़ देखिएगा, ठीक है। तो पहले हम लोग का एक रेशियो बराबर 7 आ गया, तो 4 रेशियो बराबर कितना हो जाएगा 28, इसका कितना हो जाएगा, इसका 3 रेशियो बराबर 21 और इसका कितना हो जाएगा 14। तो दोस्तों अब देखिए आप लोग क्या बोल रहे हैं, ये तो हम लोग का पास्ट आया, ठीक है, जो 28, 21 और 14 जो आया ये हम लोग का पास्ट आया, 10 ईयर्स पहले का आया, ठीक है, क्योंकि ये रेशियो कितने दिया हुआ था 10 ईयर्स पहले का। तो अभी हम लोग का वर्तमान का कितना हो जाएगा, इसमें ऐड करेंगे 10 तो 38, इसमें अगर, अ, 10 ये ऐड करेंगे तो 21 और इसमें अगर हम लोग 10 ऐड करेंगे तो 14, सॉरी 24, 24। तो हम लोग का आंसर क्या क्या आ गया 38, 21 और 24। तो इस तरह से दोस्तों इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। बस आप लोग, अ, ध्यान दीजिएगा कि अगर माइनस करना होगा तो हम लोग सब में से माइनस करेंगे, ठीक है, क्योंकि सबकी, अ, सबको का पूर्व आयु पूछ रहा था और, अ, अ, वर्तमान आयु पूछ रहा था, तो प्रेजेंट में हम लोग 10 ईयर्स ऐड करके और जो इसका आंसर है कितना आया 38, 21 और 24, ठीक है। तो ये हम लोग का आंसर हो गया। तो दोस्तों इसमें बोल रहा है एक पिता तथा पुत्र की वर्तमान आयु का योगफल 100 वर्ष है, ठीक है, यानी कि कोई, अ, पिता है, ठीक है, फादर है और कोई सन है, उसका जो सम है कितना एज का 100 है। फिर बोल रहा है 5 वर्ष पहले उनकी आयु टू इस टू वन थी, तो यही दोस्तों आप लोग का पिछला वाला क्वेश्चन का जैसा हो गया, टू इस टू वन ये तो, तो क्या पास्ट का था और ये वाला आप लोग का प्रेजेंट का है, ठीक है, ये आप लोग का पास्ट का है। तो बोल रहा है कि 5 वर्ष पूर्व, तो 5 वर्ष अगर हम लोग दोनों में माइनस करेंगे तो कितना करना होगा, माइनस टेन करना होगा, क्योंकि 5 वर्ष पिता में से भी कम करना है और पुत्र में से भी, तो यहाँ हम लोग का कितना आ गया 90 आ गया, ठीक है। यानी कि उस टाइम हम लोग का एज का जो रेशियो था वो टू इस टू वन था और सम कितना था 90 था, क्योंकि आप दोनों में से पाँच पाँच ईयर माइनस किए तो, तो हम लोग का कितना हो गया यहाँ पे 3 रेशियो बराबर 90, क्योंकि दोनों का सम कर रहे हैं, ये हम लोग का जो 90 दिया हुआ है सम दिया हुआ है, तो दोनों रेशियो को सम करेंगे तो 3 आ जाएगा और 90 आ जाएगा सम, तो एक रेशियो बराबर कितना हो जाएगा थर्टी। तो अब देखते हैं क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, दस वर्ष पश्चात पिता तथा पुत्र की आयु का अनुपात कितना होगा, यानी कि हम लोग का प्रेजेंट है उसके भी दस वर्ष बाद बोल रहा है, ठीक है। तो हम लोग पहले प्रेजेंट निकालते हैं, तो पहले प्रेजेंट क्या हो जाएगा, एक रेशियो बराबर थर्टी है तो टू रेशियो बराबर कितना हो जाएगा सिक्सटी, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा सिक्सटी फाइव, क्योंकि क्यों होगा सिक्सटी फाइव, क्योंकि हम लोग पाँच वर्ष ऐड कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ये हम लोग का साठ यहाँ तो आएगा ना, हम लोग का साठ जो आएगा पास्ट आएगा, पाँच वर्ष ऐड किए तो सिक्सटी फाइव हो गया, और यहाँ पे कितना था रेशियो थर्टी था, तो ये थर्टी फाइव, यानी कि वर्तमान में दोनों का आयु कितना हो गया सिक्सटी फाइव और थर्टी फाइव, ठीक है, क्योंकि पाँच वर्ष हम लोग दोनों में ऐड कर रहे हैं, तो क्यों ऐड कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग पाँच वर्ष पूर्व ये वाला रेशियो था। अब बोल रहा है कि दस वर्ष बाद, तो दस वर्ष बाद कितना हो जाएगा यहाँ पे सेवेंटी फाइव और ये हो जाएगा फोर्टी फाइव। तो पूछ रहा है कि रेशियो कितना होगा, तो ये काट देंगे तो कितना बार में चल जाएगा, ये जाएगा पंद्रह से पंद्रह या पैंतालीस, और ये चल जाएगा पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, यानी कि option number A five is to three. तो इस तरह से दोस्तों इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो हम लोग का आंसर क्या आ गया फाइव इज टू थ्री, ठीक है। तो दोस्तों आज की क्लास में मैंने आप लोगों को AGE RELATED PROBLEMS के सभी टाइप के क्वेश्चन डिस्कस कर लिए, ठीक है। आप लोग के अगर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो इसी टाइप का आएगा। और फ्रेंड्स अगर आप लोग के पास कोई मैथ की बुक है तो उससे भी आप लोग इस चैप्टर को प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि जितना ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिस कीजिएगा उतना आप लोग के लिए अच्छा होगा, आप लोग और ट्रिक को ईजिली समझ पाएंगे और बीस से तीस सेकंड के अंदर ही क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। और दोस्तों मैं अभी आप लोगों को कुछ क्वेश्चन दे रहा हूँ प्रैक्टिस करने के लिए, आप लोग इसको सॉल्व करके आंसर कमेंट बॉक्स में मैसेज कर दीजिए, ठीक है। और दोस्तों अगर आप लोगों को कोई डाउट भी है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मैसेज करके पूछ सकते हैं, ठीक है, तो मैं आप लोगों को उसका आंसर और क्लियर कर दूंगा। तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरी क्लासेस पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं इसी तरह की ट्रिक की क्लासेस अपलोड करूं तो उसकी आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहे, ठीक है। और कम से कम एक स्टडी रिलेटेड ग्रुप में ज़रूर शेयर कीजिए और टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, इसमें आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पीडीएफ और पिक्चर भी शेयर करता हूं, तो आप लोग इसको बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। तो इसकी लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, इसमें आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। तो दोस्तों चलिए अब हम लोग मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you and God bless you all.